नमस्कार मैं राखी और आप देख रहे हैं न्यूस 31 उत्राखंड और अब वक्त हो चुका है उत्राखंड की एहन खबरों का तो चलिए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला देहरादून के पुलिस फोर्स में महिला कमांडो और स्मार्ट चीता पुलिस दस्तों का गठन किया गया है इस दोरान दस्तों को सीम तरवेंदर सिंग रावत ने विधिवत रूप से हरी जंडी दिखा कर रवाना किया आपको बता दें कि ट्रेनिंग के बाद महिला कमांडो दस्तों को महा कुम्भ में पहली तैनाती मिलेगी वही 22 महिला कमांडो दस्ता पूरी ट्रेनिंग के बाद ATS यानि एंटी टेरर एसकॉर्ट का हिस्सा बनेंगी जो प्रदेश ही नहीं बलकि पूरे देश में आतंकवाद के खिलाफ लड़ेंगे जो यहां पर सेक्ड़ों जो बच्चियां यहां पर आज इस कार्कम को देख रही थी उनके मन में भी एक जोसो रुटसा होता है कि हाँ हम किसी से कम नहीं है हम भी कर सकते हैं जिस तरह के हैरतंगेज करतब यहां पर हमारी कमांडों ने दिखाया है तो अपने आप में बे निशाल है उनकी जितनी परसंसा की जाये कम है जो आपने कहा फ्यूचर जैसा माननी मुख्यमंतरी जी ने कहा कि हमें लगता है कि इस चीज को हम और बड़े लेवल पर लिजाये जा सकता है यह 22 जो कमांडों की ट्रेनिंग हुई है यह 12 दिनों की ट्रेनिंग थी और जिस पद्धती में इनकी ट्रेनिंग हुई है उसे कहते हैं मिट्टी सिस्टम मुझे इस बात का गर्व है कि मैं कुछ ऐसा बना पाया अपने वतन के लिए पिथोरागर के जला मुख्याले से लगी सुकॉली गड़कोट सडक लंबे समय से बधाल बनी हुई है दरसल सुकॉली से गड़कोट तक 2014 में विधायक निधी से 2 किलो मीटर की सडक काटी गई थी जिसके बाद इस सडक में कोई काम नहीं किया गया वही सडक में जगा जगा गड़े होने के चलते ग्रामिलों को आवा जाहि में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है इस दौरान ग्रामिलों ने बताया कि सडक के सुधारी करण की मांग को लेकर कई बार प्रशासन से गुहार लगाई जा चुकी है लेकिन प्रश्वासन की ओर से अभी तक इस पर कोई कारवाई नहीं की गई है दिखते हैं, परिशानी हैं, बारिष में इस रोड में चलने के लाहिक नहीं जाती है अभी भी आप रोड से आए होंगे, काफी गड़े हैं रोड में इसमें काफी दिखता उठानी पाड़ी है लोगों को, दूल से परिशान है लोग और गड़े और ये किसी दूलगटना को अंजाम देंगी इससे पहले भी कितने बार यहां से रिपोर्ट दे चुके हैं, यहां डेम साथ कीशे रिपोर्ट हो भी चुका है, लेकिन आज तक इन लोग कुछ भी नहीं किए आज यह मेरे ख्याल से यह करता है यह नहीं करता है, अभी इनका कोई नहीं हो रहा है तो यह हमारे आने जाने के लिए जो है, सबसे ज़्यादा मुश्किल इसी में पढ़ जाते हैं, बरसाद में तो हमारा चलने लाइख हो नहीं दे रही है जिससे उन्हें केंद्रिय नोकरियों में आरक्षन का लाब नहीं मिल पा रहा है वहीं अब उन्होंने जीएम से गोरखा जातियों को अन्या जिलो की तरज पर OBC परमानपत्र देने की मांग की है उन्हें नाजर की आजमन मिन किया, इसकी साथ ही हमारी समझ्या थी कि उत्राखन सरकार में तो हमें OBC का परमानपत्र दिये जा रहे हैं लेकिन हमें जो है Central Government उसकी लिए जो पत्र नहीं दिये जा रहे हैं खटीमा में भारत्य किसान यूनियन के नेता प्रकाश तिवारी के नेतरत्व में दरजनों किसानों ने तक्सील में प्रदर्शन किया इस दौरान किसान नेता प्रकाश तिवारी ने बताया कि पिछले 90 दिनों से किसान दिल्ली में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं वही आंदोलन के दौरां 23 जनवरी को हुए टेक्टर मार्च में किस्तानों की ओर से किये गए हंगामे के बाद पुलिस ने किस्तानों पर मुकदमा दर्ज कर लिया था उन्होंने किसानों पर दर्ज किये मुकद में और तीनों क्रिशिक कानूनों को वापस लेने की मांग की है जिनके खिलाब जूटे केस लगे हैं और एतीन काले कानून वापस लेने के लिए आज पूरे भारत में तैसिल मुख्यालों में हमारे किसान भाई धर्ना प्रदसन और ग्यापन देंगे काशिपूर में छाबनी चिल्डन अकैडमी में आयोजित भरो तोलन प्रतियोगिता का कॉंग्रेस अध्यक्ष प्रीतम सिंग ने शुबारम किया इस दौरान उन्होंने कुंब और कोरोना को लेकर केंद्र की भाषपस सरकार और राज्यस सरकार पर जम कर निशान साथा साथ ही आमादमी पाजी पर भी तंच कस्ते हुए उससे पानी का बुलबुला करार दिया वहीं उन्होंने सरकार पर कुंब की तयारियों को गंभीरता से नहीं लेनी की बात कही बागेश्वर में नो सूत्रिय मांगो को लेकर प्रांतिय वयपार मंजल के पदाधिकारी एस्टियम से मिले इस दोरान मंजल के पदाधिकारियों ने केंद्रिय वित्मंत्री निर्मला सीता रमन को ग्यापन धेच कर कई सुझाब दिये वहीं ग्यापन देने पहुँचे वयपारियों ने कहा कि जीएस्टि नियमा वली में वयापक संशोधन के कारण वयपार करना खठिन हो रहा है FSSCI के लाइसेंस फीस में और उसके प्रावधानों में जो चेंजेस हो रहे हैं उसका विरोच कर रहे है औखलादा के ग्राम सभाब हुमका में ग्राम प्रधान मुकेश चंद्र बोध की अध्यakष्टा में ख्ली बैठक का आयोजन किया गया इस दोरान ग्राम प्रधान ने कहा कि गाव के विकास कार्यों की गुनवत्ता ही उनकी प्रात्मिकता है साथ ही उन्होंने ग्रामिलों के विकास कार्यों में सहयोग देने की अपील की है वहीं उन्होंने सडक के निर्मान का काम जल से जल सुरू करने की बात कही इस दौरान बैठक में नव्यूवक मंगल दल का गठन ही किया गया जिसका नाम डॉक्टर अंबेटकर नव्यूवक मंगल दल भूमकार रखा गया है और इसी के साथ उत्राखंड स्पेशल में आज के लिए बस इतना ही आप देखते रहिए न्यूस 31 उत्राखंड नमस्कार